Hi all, welcome to my channel. आज की हमारी रेसिपी है मूंग की कचौड़ी। बिल्कुल बाजार जैसी फूली फूली कचौड़ी हम घर पे कैसे बना सकते हैं, आज हम वो देखेंगे। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कटोरी मूंग की दाल को लिया है। इसे मैं अच्छे से वॉश कर लूँगी दो से तीन पानी से और फिर इसे मैं चार से पाँच घंटे के लिए सोख होने के लिए रख दूँगी। लगभग तीन से चार घंटे के लिए ये सोख हो चुके हैं। अब हम आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पे मैंने एक इंच अदरक लिया है, इसे मैं एकदम बारीक चॉप कर लूँगी। साथ ही मैंने यहाँ पे कुछ हरी मिर्च लिया है, उसे भी मैं बारीक चॉप कर लूँगी और साथ ही थोड़े से हरे धनिए को भी बारीक काट लेना है। अब हमने जो मूंग की दाल को सोक करा था उसे हम कुछ देर के लिए बॉईल कर लेंगे। आप चाहें तो इसे एक विसल लगाकर प्रेशर कुक भी कर सकते हैं। इसे मैं 12 से 15 मिनट के लिए बॉईल कर रही हूँ, जब तक कि मूंग जो है हमारी वो सॉफ्ट ना हो जाए। जब मूंग हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे फिर इसके पानी को हम ड्रेन कर देंगे और इसे साइड रखेंगे। फिर एक पैन को मीडियम हीट पे गर्म करेंगे। फिर इसमें हम दो टेबलस्पून धनिया डालेंगे, एक टेबलस्पून सौंफ, साथ ही इसमें जाएगा एक टीस्पून जीरा और थोड़ी सी काली मिर्च। इन सभी को हम दो से तीन मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद इसे हम दरदरा कूट लेंगे। अब फिर से हम पैन को गर्म करेंगे और इसमें थोड़ा सा मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल डाला है, लगभग दो टेबलस्पून। फिर इसमें हमने जो बारीक अदरक को चॉप करा था वो हमने डाला। साथ ही इसमें गया हरी मिर्च। आप चाहें तो कचौड़ी की फिलिंग बनाने में लहसुन और प्याज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर आज मैं इसे स्किप कर रही हूँ। अदरक को एक से दो मिनट के लिए कुक करने के बाद हमने जो रोस्टेड मसालों को दरदरा कूटा था वो इसमें हम डालेंगे। साथ ही इसमें हम डालेंगे हल्दी और कसूरी मेथी। मैंने इसमें एक टेबलस्पून बेसन भी डाला है, आप एक टेबलस्पून सत्तू भी डाल सकते हैं। बेसन डालने के पीछे हमारा कारण ये था कि अगर हमारी दाल में थोड़ा भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर रहेगा तो ये इस मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेगा। बेसन को हम दो मिनट के लिए भुनेंगे। फिर हम बॉईल किए हुए दाल को इसमें डालेंगे और साथ ही इसमें हम अमचूर पाउडर डाल देंगे। फिर इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें चॉप किया हुआ हरा धनिया भी हम डाल देंगे और साथ ही इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम एक मैशर लेंगे और इस मैशर की मदद से हम दाल को थोड़ा मैश कर लेंगे। आप अगर चाहें तो दाल को आप मिक्सर ग्राइंडर में भी थोड़ा सा पल्स मोड पे ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं, ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है।
फिलिंग हमारी जब तैयार हो जाएगी, फिर इसे हम साइड रखेंगे। अगर बाई चांस आपको लगे कि आपका मिक्सचर बहुत ज़्यादा ड्राई हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। मगर मिक्सचर जितना ज़्यादा ड्राई रहेगा, आपकी कचौरियाँ लंबे समय तक उतनी ही ज़्यादा क्रिस्प रहेगी। अब मैंने यहाँ पे दो कप मैदा लिया है, आप आटा भी ले सकते हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया, साथ ही मैंने इसमें एक टीस्पून यहाँ पे अजवाइन डाला है और साथ ही इसमें गया आधा टीस्पून कलौंजी। अब इसमें हम तीन से चार टेबलस्पून घी डालेंगे। आटे को गूंथने टाइम अगर हम इसमें घी डालते हैं तो हमारी जो कचौड़ियाँ हैं उसमें बहुत ही अच्छे लेज आते हैं और वो बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनती है। तो हम सभी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब आप आटे को बाइंड करने लगेंगे तो आप देखिएगा अगर वो एक साथ बाइंड होने लगे, इसका मतलब है कि उसमें मोयन सफिशिएंट है। सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद इसमें हम पानी डालकर एक बहुत ही सॉफ्ट सा डो लगा लेंगे। तो किसी भी तरह की कचौड़ी बनाने का ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट स्टेप है कि आप अपने डो को बिल्कुल सही तरीके से लगाएँ। तो इसका सॉफ्ट होना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इसमें पानी डाल के मैंने यहाँ पे एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लिया है। सॉफ्ट का मतलब ये नहीं है कि ये स्टिकी होना चाहिए। डो लगा देने के बाद इसे हमें थोड़ी देर के लिए बीट करना है। बीट करने से इसमें बहुत ही ज़्यादा लचीलापन आता है और ये जो छोटे मोटे टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारी रेसिपी को परफेक्ट बनाने के लिए। इसे हम आधे घंटे के लिए रेस्ट करने देंगे और इतनी देर में हम कचौड़ी के साथ सर्व करने वाली एक बहुत ही मज़ेदार आलू की सब्ज़ी बना लेंगे। इसे बनाने के लिए मैंने तीन टमाटर और कुछ हरी मिर्च को साथ में पीस लिया और साथ ही मैंने यहाँ पे कुछ आलूओं को बॉईल करके और पील करके लिया है। इसे हमें रफली तोड़ लेना है। इसमें आलू का जो शेप है वो ज़्यादा मैटर नहीं करता है। फिर हम कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल गरम करेंगे। इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे और एक मिनट के बाद हमने जो पेस्ट बनाया था टमाटर और हरी मिर्च वाला, वो इसमें हम ऐड करेंगे। ये जो आलू की सब्ज़ी है वो बहुत ही आसानी से बन जाती है, वो भी Bina lehsun pyaaz के। अब इसमें हम जीरा पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे, साथ ही इसमें जाएगा हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और कसूरी मेथी। हमें इन सभी चीज़ों को तब तक पकाना है जब तक कि हमारे टमाटर पक ना जाए और ऑयल ना रिलीज़ हो जाए। मसाले फ्राई हो जाने के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मसाले जले ना। और फिर हमने जो आलूओं को रफली तोड़ा था वो भी इसमें हम डाल देंगे। स्वाद अनुसार इसमें हम नमक भी डाल देंगे। इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इसमें हम पानी डालेंगे ताकि इसकी एक ग्रेवी बन जाए।
ये सब्जी की रेसिपी इतनी ज़्यादा सिंपल होती है और ये इतनी टेस्टी होती है। आप इसे रोटी, पराठे, राइस, पूरी किसी के साथ भी बनाकर सर्व कर सकते हैं। बहुत ही झटपट सी रेसिपी है ये। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो रेसिपी बहुत ही ज़्यादा सिंपल हो और साथ ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो, वो रेसिपी तो हमें याद रहनी ही चाहिए। इसमें जब अच्छा सा बॉयल आ जाएगा, फिर इसमें हम हरा धनिया डालेंगे, गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और हमारी झटपट सी बन जाने वाली एकदम धमाकेदार आलू की सब्ज़ी बनके तैयार है। हमारी तरी वाली आलू की सब्ज़ी तो बनके तैयार हो गई। अब चलिए हम कचौड़ी के बाकी प्रोसेस की तरफ चलते हैं। हमारा डो भी अच्छे से रेस्ट कर चुका है। इसे हम हल्का सा एक बार फिर से नीड करेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार है। और फिर इसे हम छोटे-छोटे बॉल्स में डिवाइड कर देंगे। आप कचौड़ी की साइज़ बहुत ज़्यादा छोटी भी रख सकते हैं, मिनी कचौड़ी जैसा भी इसे बना सकते हैं, मीडियम साइज़ भी रख सकते हैं या फिर बहुत बड़े भी रख सकते हैं। आपका प्रेफरेंस जैसा हो, आप अपने हिसाब से कचौड़ियों का साइज़ तय कीजिए। मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के बॉल्स कट कर लिए हैं आटे से। अब एक बॉल हम लेंगे और इसे हम अच्छे से चिकना कर लेंगे। इसे चिकना करने के बाद इसमें हम एक कैविटी बनाएंगे। आपको देख कर के भी समझ में आ रहा होगा कि ये डो कितना ज़्यादा सॉफ्ट है और कितनी आसानी से मैंने इसमें कैविटी बना लिया। अब कैविटी के बीच में हम फिलिंग डालेंगे। फिलिंग को बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है। फिलिंग डालने के बाद हमें कचौड़ियों को अच्छे से सील करना है। तो इसके जितने भी कॉर्नर्स हैं इन सभी को पकड़कर हमें एक जगह इकट्ठा करना है और फिर इसे हमें अच्छे से अपने अंगूठे से प्रेस कर देना है ताकि तेल में फ्राई होते टाइम ये खुले ना। इसे अच्छे से हमें अपने अंगूठे से ही दबा कर थोड़ा फ्लैटन कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे मेरी पहली कचौड़ी को शेप कर लिया है। इसी तरह मैं बाकी कचौड़ियों को भी शेप कर लूँगी। इसे फ्राई करने के लिए हमें तेल गर्म करना है। तेल को हमें बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे गर्म करना है। आप इस बात का खास ध्यान रखिएगा कि तेल बिल्कुल भी ज़्यादा गर्म ना हो, वरना कचौड़ियाँ हमारी ऊपर से गोल्डन हो जाएगी मगर ये अंदर से पूरी तरह से कच्ची ही रहेगी। जब आप कचौड़ियों को तेल में डालें और उसके साइड से बिल्कुल छोटे-छोटे बबल्स आएँ, तब आप समझिएगा कि आपके तेल का टेम्परेचर बिल्कुल परफेक्ट है। एक बैच कचौड़ी तलने में आपको 12 से 15 मिनट का समय लग सकता है। ये थोड़ा सा आपको पेशेंस रख के करना है। जब कचौड़ियाँ एक साइड से फूलने लगेगी फिर इसे हम फ्लिप कर देंगे। इसे थोड़ी-थोड़ी देर में हमें अलट-पलट करके चेक करते रहना है। आप देख पा रहे होंगे कि हमारी कचौड़ियाँ कितनी बढ़िया से फूल चुकी है। इसे मैंने अलट-पलट करके अच्छे से हर तरफ से गोल्डन कर लिया है। अब मैं इसे निकाल लूँगी और मैं इसे टिश्यू पेपर पे रख कर इसका जो भी एक्सेसिव ऑयल है उसे मैं एब्जॉर्ब करवा दूँगी।
घर पे अगर हम कोई भी रेसिपी बनाते हैं तो उसका चार्म बहुत ही ज़्यादा अलग होता है। और जब आप ऐसी कोई रेसिपी को घर पर इतनी हाइजीनिक वे में बना पाएँ तो वो खुशी तो आपके लिए और आपके घर वालों के लिए बिल्कुल नेक्स्ट लेवल ही रहेगी। तो आप देख सकते हैं हमारी कचौड़ियाँ कितनी ज़्यादा खस्ता बनी है, अंदर से ये कितनी अच्छे से फूल चुके हैं। अब चलिए इसकी हम प्लेटिंग कर लेते हैं। इसे मैंने तरी वाली आलू और थोड़े से प्याज के साथ सर्व किया है। आप प्याज बिल्कुल अवॉइड कर सकते हैं क्योंकि हमने रेसिपी में कहीं भी प्याज और लहसुन का इस्तेमाल नहीं किया है। ये बस गार्निशिंग के लिए मैंने प्लेट पे रख दिया है। ये पूरी रेसिपी आपको कैसी लगी ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। इम्प्रूवमेंट के लिए मुझे आप अपने सजेशंस और फीडबैक भी बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ बहुत सारा शेयर कीजिए। And do not forget to click on the bell icon and subscribe to the channel. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।